मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि हम पैदा क्यों हुए?
बस ऐसे ही
You know, people
लोग
at a certain age, they start feeling funny.
एक उम्र के बाद उन्हें कुछ कुछ होने लगता है
And
और उसे बोलते हुए उन्हें शर्म आती है, तो वो बस एक दूसरे से प्यार भरी बातें करने लगते हैं।
if they speak that, so they start saying nothing to each other.
वो इसे Sweet nothings कहते हैं।
They call it sweet nothing.
ये sweet nothings कहते कहते वो कुछ कुछ कर लेते हैं।
They start saying nothing to each other and then they do something. Lot of one something.
बहुत सारा नथिंग नथिंग होता है, फिर एक बार समथिंग हुआ और आप आ गए। ये ऐसे ही होता है।
That's how it happens. If you're asking why, what is the purpose of my birth?
अगर आप ये पूछ रहे हैं कि मेरे जन्म का मकसद क्या है, अगर कोई मकसद ना हो तो यह सवाल कि मेरे जन्म का मकसद क्या है इसीलिए उठता है क्योंकि कहीं ना कहीं आपके जीवन का अनुभव बेमतलब हो चुका है।
This question, my birth, arises only because somewhere your experience of
आप चाहते हैं कि आपके वजूद के लिए कोई भगवान का दिया मकसद हो।
you want some God-ordained purpose for your existence.
आप ऐसा नहीं पूछते अगर अभी आपका सर परमानंद से फूट रहा होता, अगर आपकी हर कोशिका में परमानंद का विस्फोट हो रहा होता, तो आप ये नहीं पूछते कि मैं पैदा क्यों हुआ,
You wouldn't ask this right now if you are blown away by ecstasy, if your cells burst experience, ask, why am I born? Isn't it?
है ना? आप यहां बैठे हैं इस बेकार के सत्संग में, बैठे बैठे पैर सुन्न हो गए हैं, सब कुछ दुख रहा है।
You sit there this damn satsang, your legs are falling asleep, everything is hurting.
अब मैं पैदा क्यों हुआ?
Now, why am I born?
इस दर्द का मकसद क्या है?
What is the purpose of this pain?
आप यही पूछ रहे हैं।
That's what you're asking. <laughs> If you were bursting with ecstasy, you wouldn't ask, why am I born?
अगर आप परमानंद से फूट रहे होते तो आप नहीं पूछते कि मैं पैदा क्यों हुआ, है ना?
Would you am asking?
बताइए, पूछते क्या? नहीं।
No. So, first thing you have to do is, you have to transform your experience of life.
तो सबसे पहले आपको अपने जीवन के अनुभव को बदलना होगा।
If you're not blissful, what I have to say, you will not understand.
अगर आप आनंदित नहीं हैं तो मेरी बातें आपको समझ में नहीं आएंगी,
You will not understand because
क्योंकि आप अभी
you're coming from a certain kind of experience of life.
जीवन का आपका अनुभव एक खास तरह का है। मैं बहुत घमंडी और गैर जिम्मेदार लगता हूं।
I seem very arrogant and irresponsible, which I'm not.
मैं ऐसा नहीं हूं, लेकिन लोगों को ऐसा लगता है,
It seems like that because
क्योंकि
I'm coming intoxicated experience of life.
जीवन का मेरा अनुभव परमानंद के नशे में डूबा हुआ है। आप होश में हैं और आपके पैर दुख रहे हैं।
You are sober and legs are hurting.
आपके लिए मैं पैदा क्यों हुआ एक बहुत बड़ा सवाल है।
For you, why am I born is a big question. For me,
मेरे लिए यह एक मजाक है।
it's a joke.
तो पहले आप अपने जीवन के अनुभव को बदलिए और फिर जवाब ढूंढिए, क्योंकि अपने अभी के हाल में अगर आप जवाब ढूंढेंगे तो आप हर तरह के गलत नतीजों पर पहुंच जाएंगे।
For the answer, because for the answer, you will come to all kinds of wrong conclusions.
तो इन दुखते पैरों के साथ अगर आप पूछते हैं कि मैं पैदा क्यों हुआ, तो फौरन मैं आपको बता सकता था।
So, with pain in your leg, if you ask, why am I born? Immediately I could have told you, I could have gathered lots of miserable people around me as most spiritual gatherings are.
मैं अपने आसपास बहुत सारे दयनीय लोगों को इकट्ठा कर सकता था, जैसा ज्यादातर आध्यात्मिक सभाओं में होता है। अगर मैं आपसे कहूं कि भगवान आपकी परीक्षा ले रहे हैं, भगवान आपको आजमा रहे हैं, फिर आप नहीं हिलेंगे, चाहे दर्द के मारे पैरों की हालत खराब हो।
If I tell you God is testing you, then you won't move, it doesn't matter, the leg is going crazy.
पैर अपना ही राग आलाप रहे हैं, लेकिन भगवान मेरी परीक्षा ले रहे हैं, मुझे इस परीक्षा में पास होना है।
The leg is singing songs, but
अगर आप अपनी उम्मीदों में फेल हो जाते हैं तो चलेगा, लेकिन क्या आप भगवान की उम्मीद पर फेल हो सकते हैं?
your own expectations you fail, it's okay, but God's expectation, can you fail?
तो
So, what if there is no purpose?
अगर कोई मकसद ही ना हो तो?
And there is no purpose.
और कोई मकसद है भी नहीं। जीवन अपने आप में ही एक मकसद है, उसे किसी मकसद की जरूरत नहीं है।
Life is a purpose of itself. It doesn't need any purpose.
यह सवाल इसीलिए उठता है क्योंकि आपने जीवन की भव्यता का स्वाद नहीं चखा है।
This question comes up because you have not tasted the grandeur of life.
यह सवाल इसीलिए उठता है क्योंकि आप जानते ही नहीं हैं, इंसान होने की विशालता का एहसास ही नहीं हुआ है।
Comes up because you have not realized the immensity of what it means to be human.
तो अगर आपको उसका अनुभव हो गया तो आप यह नहीं पूछेंगे कि क्यों, क्योंकि क्यों का कोई मतलब नहीं रह जाता।
So if that experience comes into you, then you will not ask why, because why is irrelevant.
किसे फर्क पड़ता है क्यों?
Who cares why? It's
ये बेमिसाल है, ये शानदार है, ये जबरदस्त है। आप क्यों क्यों पूछेंगे?
Why would you ask why?
इस समय ये तुच्छ है।
Right now it's meager.
यहां वहां कुछ अनुभव होते हैं जिनसे आपका जीवन चलते रहता है, बाकी सब कुछ बहुत ही तुच्छ है।
There, rest of it is too meager, getting up in the morning, breakfast, eating, going to office.
सुबह उठना, toilet जाना, नाश्ता बनाना, खाना, फिर office जाना।
Once in a way a moment of success, once in a way a moment of pleasure, a moment of love, moment of joy here and there, those things are keeping you going.
कभी कभी कामयाबी का एक पल, कभी सुख का एक पल, प्यार का पल, खुशी का पल, इधर उधर ये चीजें आपको चलाते रहती हैं। इनके अलावा बाकी सब बिल्कुल तुच्छ है, है ना?
The rest of it is too meager, isn't it?
ऐसा ही है ना? इसी वजह से ये सवाल उठा।
That is why this question.
अगर आपके जीवन का हर पल पूरी तरह से उल्लास से भरा हो और आपके अंदर विस्फोट कर रहा हो, तो क्यों एक बेतुका सवाल होगा, है ना?
If every moment of your life becomes absolutely exuberant and bursting within you, why would be a ridiculous question, isn't it? So this,
तो ये
we can
हम आपके जीवन में थोड़ा जोश ला सकते हैं ये कहकर कि भगवान तुम्हारी परीक्षा ले रहे हैं या भगवान तुम्हें चूम रहे हैं।
your life saying God is testing you or God is kissing you. So, they will tell you many things.
लोग आपसे ऐसी बहुत सी बातें कहेंगे। मैं आपको बता रहा हूं कि आपके जीवन का कोई मकसद नहीं है।
I'm telling you, there is no purpose to your life.
अगर आप अपने अस्तित्व के उल्लास को नहीं जान पाते तो आप मकसद पैदा कर सकते हैं।
If you do not realize the exuberance of your existence, you can invent purposes. If you realize the exuberance of this existence, if you experience ecstasy of being here,
अगर आप इस अस्तित्व के उल्लास को जान लेते हैं, अगर आप यहां होने के परमानंद को अनुभव करते हैं, तो फिर मकसद की परवाह ही किसे है?
then who the hell is bothered about the purpose?